सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल जोलो इन्वेस्टिंग को और बेल आइकन को दबाइए रेगुलर अपडेट पाने के लिए।
हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल जोलो इन्वेस्टिंग में। मैं हूं आपका दोस्त नरोत्तम दुबे और आज के इस इम्पोर्टेंट वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं डॉक्टर रेड्डी के बारे में। एक इम्पोर्टेंट अपडेट है और साथ ही साथ हम इस जो डॉक्टर रेड्डी की जो Sputnik5 वैक्सीन को भारत में डिस्ट्रीब्यूट करेगा उन वैक्सीन्स की आपस में तुलने तुलना भी हम कंपैरिजन भी इस वीडियो में करेंगे। साथ ही साथ जानेंगे कम्युनिटी का सेंटीमेंट क्या है, कितने लोग उसको बाय करना चाहते हैं और कितने लोग उसको सेल करना चाहते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट इसका हम टेक्निकल एनालिसिस करेंगे और आपको बताएंगे कि ये फ्यूचर में कितना आपको रिटर्न दे सकता है, इसका टारगेट फ्यूचर के कितने हैं। साथ ही साथ जो भारत के फेमस ब्रोकर हैं उनकी रिसर्च रिपोर्ट भी आपके सामने रखेंगे कि वो कितना टारगेट इसको दे रहे हैं। सो, ये वीडियो बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उनके लिए जो वैल्यू इन्वेस्टिंग में बिलीव करते हैं और जो चाहते हैं कि उनको एक लार्ज कैप कंपनी, क्योंकि ये छोटी मोटी कंपनी नहीं है, भारत की सेकंड लार्जेस्ट कंपनी है मेडिसिन के क्षेत्र में। सो, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आपको अभी जो डॉक्टर रेड्डी मिल रहा है काफ़ी सस्ता मिल रहा है। आप देख सकते हैं कितना सस्ता आपको लगभग ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट पे आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। आप चार्ट पे खुद देख सकते हैं। सो, इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, मेरा आपसे रिक्वेस्ट है। तो सामने आप चार्ट पे देखते हैं क्या पाते हैं, यहाँ पर अभी इसका जो हाई गया था, यहाँ पे जो इसका हाई था लगभग पचपन सौ के पास इसका हाई गया हुआ था, आप देख सकते हैं यहाँ पर। उसके बाद फरवरी के बाद इसमें लगातार नीचे की ओर डाउनफॉल आता जा रहा है, बट अब यहाँ पर लगभग बयालीस सौ के लेवल पर, लाइक यहाँ पर जो कि लगभग पच्चीस मार्च को इसने बनाया था, उसके बाद इसको ऊपर की ओर अप मूव इसमें दिखा है। इसके पीछे कई रीज़न हैं, वो रीज़न मैं आपको इस वीडियो में आगे शेयर करूंगा कि कौन-कौन सी न्यूज़ें हैं जिस कारण से ये धीरे-धीरे अब ऊपर की ओर जा रहा है। और अगर ऐसे ही जाता रहा जो अभी सपोर्ट पे है, और अगर यहाँ पे वो सस्टेन करेगा, देखिए थोड़ा लार्ज इनलार्ज करते हैं वीडियो को, चार्ट को, यहाँ इसके बाद यहाँ पर इस लेवल पे यहाँ इसको स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मिला, क्योंकि इतनी बड़ी गिरावट हुई उसके बाद सपोर्ट, और ये अपने सेंट्रल पावर लाइन से भी नीचे था और साथ ही साथ दो सौ दिनों के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज जो कि आपको येलो लाइन दिख रही है यहाँ पे पैंतालीस सौ पे, उसके भी नीचे ये था। यानी कि सबसे अच्छी कंपनी मैंने इस फील्ड की, मेडिसिन की फील्ड की सबसे अच्छी कंपनी आपको इतनी सस्ती मिल रही है, सो आपको क्यों बाय नहीं करना चाहिए। कई लोगों ने लगभग चवालीस बयालीस सौ के लेवल पर बल्क डील हुई हैं, बड़ी बड़ी बल्क डील हुई हैं, जिस कारण से बड़े बड़े लोगों ने पहले से ही माल रख लिया है। अब तो इंतजार कर रहे हैं कब Sputnik5 को भारत सरकार की ओर से अप्रूवल मिल जाए और उसके बाद ये शेयर रॉकेट बनेगा। सो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को देखिए और समझिए कि हाँ क्या यह सही समय है इसमें इन्वेस्ट करने का या गलत समय है? क्योंकि जब कोई शेयर बढ़ रहा होता है हमें उस समय ही उसमें साथ में उसके में घुस जाना चाहिए या उसमें बाय करना चाहिए। अभी देखो ये तुरंत उठने की ओर है, देखिए यहाँ पर देख सकते हैं। इसके बाद बयालीस सौ के लेवल के बाद इस शेयर ने ऊपर की ओर आज इतनी गिरावट के बाद, आज काफ़ी गिरावट रही है, फिर भी ये कम नहीं हो रहा है। इसके कारण मैं आपको आगे न्यूज़ में बताऊंगा। और जैसे ये सेंट्रल पावर लाइन जो कि पैंतालीस पचहत्तर, सेंट्रल पावर लाइन पैंतालीस पचहत्तर को ऊपर निकलेगा, यानी कि इस लेवल पे आएगा, यहाँ पर ये अपनी हंड्रेड डेज जो रेड लाइन दिख रही है आपको ये वाली, ये हंड्रेड डेज मूविंग एवरेज से भी ऊपर आ जाएगा, तो इसके बाद इसमें भयंकर तेज़ी बनेगी। आप विद इन कुछ वीक्स देख सकते हैं इसमें इसके टारगेट लगभग साढ़े पाँच हज़ार के यहाँ पर आने वाले हैं विद इन सम वीक्स। ओके, ये मेरा खुद का एनालिसिस है, साथ में भारत के बड़े-बड़े ब्रोकर्स का भी यही कहना है। तो आपको पहले मैं न्यूज़ बताता हूँ। ओके, तो चलिए मैं आपको न्यूज़ की से रूबरू कराता हूँ। आपके सामने मैंने न्यूज़ लगा ली है, आप यहाँ देख सकते हैं, wait for Sputnik five COVID nineteen vaccine may get over in a few weeks. Doctor Reddy ने कहा है कि कुछ वीक्स के अंदर जो इसमें जो वैक्सीन्स को अप्रूवल मिल सकता है, जो मतलब गेट ओवर माना उबरना, इस मतलब जो प्रॉब्लम से जितनी भी प्रॉब्लम है वो उससे वो उबर सकती है, मतलब प्रॉब्लम्स एंड हो सकती हैं, जो डॉक्टर रेड्डी ने अपने मैनेजमेंट ने, अम, बताया है। तो आप देख सकते हैं क्या है, देखिए। और इसकी क्वालिटी एक है कि इसमें जो इसकी एफिकेसी रेट है वो 92% है। मैं अभी विभिन्न वैक्सीन्स की तुलना करूंगा, कंपैरिजन करूंगा, आपको बताऊंगा कि किसकी कितनी एफिकेसी रेट है। सो आप यहाँ देख सकते हैं D R L, D R L dr Reddy laboratories line up, line up means line में लगा हुआ है, over 250 million doses, 250 million dose of the vaccine, corona virus की वैक्सीन। 250 मिलियन का मतलब होता है 25 करोड़ डोजेज तैयार हैं, वो कभी भी आ सकती हैं भारत में और भारतीय इंडियन सिटीजन्स के लिए नेक्स्ट 12 मंथ्स के लिए, यानी 12 मंथ्स में लगभग 25 करोड़ डोजेज डॉक्टर रेड्डी को मिलने वाली हैं और जो कि भारतीय इंडियन सिटीजन्स को लगाने वाले हैं। आप समझ सकते हैं जैसे ही इसको अप्रूवल मिलेगा, और वो बोल रहे हैं कि कुछ ही वीक्स में हमें अप्रूवल मिल सकता है। इंडिया में सून हैव ए थर्ड, यहाँ देखिए न्यूज़ पढ़िए पूरी, India may soon have a third COVID nineteen vaccine. India को तीसरी कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन मिलने वाली है, वो भी कुछ वीक्स के अंदर। ऑलरेडी पहले से ही इसको इमरजेंसी यूज़ के करने के लिए ऑथराइजेशन गवर्नमेंट से मिल चुका है, लेकिन अब जैसे ही इसको फाइनल ऑथराइजेशन मिलेगा इस स्टॉक्स में आग लगना लाजमी हो जाएगी। आप लोगों के सामने स्टॉक अपने पुराना जो इसका लेवल है पचपन सौ का हाई, उसको ब्रेक करेगा और पैंसठ सौ तक इसके टारगेट हो सकते हैं, जो कि शेर खान ने दी है। मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगा, क्लियरली बताऊंगा। देखिए पूरा पढ़ते हैं। We expect to get an approval, उन्होंने उन्हें उम्मीद है कि जल्दी से इनका हमारा इस वैक्सीन का अप्रूवल हो जाएगा कुछ वीक्स के अंदर, इसके जो सीईओ ने दीपक जी ने कहा है। और उन्होंने कहा है ऑलरेडी हमें रेस्ट्रिक्ट इसका ऑथराइजेशन मिल चुका है, हम रेस्ट्रिक्टेड इमरजेंसी यूज़ में कर सकते हैं। और जो वैक्सीन बनाई जा रही है लगभग ढाई सौ मिलियन डोजेज़ की भारत में आने वाली हैं जो इसको मिलेंगी। और इसके साथ साथ केवल यही इसके पार्टनर नहीं है, इसके अलावा भी ये कई और पार्टनर हैं जिनको ये अपनी रूस अपनी जो वैक्सीन है Sputnik5 दे रहा है। और टोटल भारत में और पूरे ग्लोबल बात करें तो सात सौ बावन सात सौ बावन मिलियंस डोजेज ये बना रहे हैं। सो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में वैक्सीन बनाई जा रही हैं। ओके, और अभी हाल ही में जस्ट दो दिन पहले की खबर है, तेलंगाना की एक कंपनी है बिरको बिरचो बायोटेक, उसने भी एग्रीमेंट कर लिया है साइन किसके साथ, रूस की जो कंपनी है जो बना रही है Sputnik5 उसके साथ, उसको भी 200 मिलियन डोज का सपोर्ट मिला है। उन्होंने कहा कि हम 200 मिलियन डोज आपको भी हम देंगे। इसका नाम है बिरचो बायोटेक। सो सारी जो कंपनियां इसके साथ अटैच होती जा रही हैं Sputnik5 के साथ। ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ है Sputnik5 के साथ। और वैसे भी ढाई सौ लगभग पच्चीस करोड़ तो डॉक्टर रेड्डी को मिलेंगे, क्योंकि सबसे पहले इन्होंने ही एग्रीमेंट साइन किया था। तो सबसे पहले जो डोजेज आएंगी इन्हीं के पास आएंगी। और आपको मैं बता दूं, पहले ही आपको बता दूं कि इसके जो फेज़ थर्ड के रिजल्ट आए थे वो 92% एफिकेसी रेट थी। आप यहाँ पढ़ सकते हैं, Sputnik5 has demonstrated efficacy rate of 92%, जो कि इनकी 92% काफ़ी अच्छी एफिकेसी रेट है कोवैक्सीन की तुलना में और कोवैक और अन्य जो वैक्सीन है उनकी तुलना में। और उन्होंने जो, जो वॉलंटरीज लिए थे रसिया में, लगभग बीस हज़ार वॉलंटरीज उन्होंने लिए थे, उन पर उन्होंने प्रयोग करके देखा था। और उसमें ऐसा भी नहीं है कि केवल एज सेम जो एज है सेम हो, नहीं, सारे डिफरेंट डिफरेंट प्रकार के एज ग्रुप ग्रुप के पीपल उन्होंने लिए थे। जैसे कि ओवर सिक्सटी ईयर ओल्ड, साठ साल से बड़े जो ऊंचे एज के लोग थे उनमें भी उन्होंने लगभग दो हज़ार से ज़्यादा वॉलंटरीज को लिया था। सो ये सबके लिए, ये वैक्सीन सबके लिए प्रभावी है। कुल मिला के मैं अपनी बात यह कहना चाहता हूँ आपके सामने। ओके, अब हम आपको थोड़ा तुलना करके बताते हैं, थोड़ा और न्यूज़ है जो आपको ऑलरेडी पता होगा कि इसकी एफिकेसी रेट क्या है, इसके कितना प्राइसेस हैं। और उन्होंने जो प्राइस रखी है, ओके, जो ग्लोबल प्राइस है लगभग दस डॉलर रखी हुई है। और उस पर भी ये अभी मतलब चर्चा करने वाले हैं कि थोड़ा बहुत सुधार करने वाले हैं, क्योंकि भारत को देखते हुए उन भारत जैसा गरीब एक तरह से गरीबी देश है, तो यहाँ पे वैक्सीन की प्राइस वो काफ़ी कम रखने वाले हैं। तो ये न्यूज़ थी। और अब आपको मैं कंपैरिजन करूँगा और उसको ब्रोकर के टारगेट आप आगे आपको बताने जा रहा हूँ।
जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसमें रिस्क है ही नहीं, लो रिस्क बता रही है। टिकर टेप क्या बता रहा है कि रिस्क है नहीं है, लार्ज कैप कंपनी है, छोटी मोटी कंपनी नहीं है। और, और देखिए इसमें कितने लोग बोल रहे हैं कि इसको ले सकते हैं। तो की मैट्रिक्स की बात करें, पी रेशियो पे कितने पी पे है, सैंतीस के पी पे है, और सेक्टर का पी ए इकतालीस है, मतलब सेक्टर से सस्ती मिल रही है और सेक्टर की टॉप कंपनी। तो इससे अच्छा क्या चाहिए भाइयों आपको, सेक्टर की टॉप कंपनी सेक्टर से सस्ती मिल रही है और अभी इसमें इतनी अच्छी न्यूज़ है। और अभी भारत में जैसे कोविड केसेस बढ़ रहे हैं तो लोग ज़्यादातर अपना पैसा डिफेंस, मतलब जो सेक्टर जिसमें प्रॉब्लम ना हो उस सेक्टर में लगाने वाले हैं, क्योंकि कोरोना वैक्सीन, कोरोना बढ़ेगा तो लाभ किसको होगा, दवाई वाली कंपनियों को होगा, वैक्सीन वाली कंपनियों को होगा। और यहाँ पे हम देखिए तो eighty six percent, eighty six percent analyst बोल रहे हैं कि आपको इसमें निवेश करना ही चाहिए। तो भाई क्यों नहीं करें निवेश, बिल्कुल करना चाहिए। अब आपको यहाँ आप ब्रोकर का टारगेट देखिए, doctor Reddy laboratory rating by API, उन्होंने कितने का इसका टारगेट दिया, इन्होंने दिया है लगभग 5533 का टारगेट इन्होंने भी दिया है। अब शेर खान की बात करते हैं, शेर खान ने कितना टारगेट दिया है इसको, Sher Khan buy Doctor Reddy laboratory target of six five double zero. Sher Khan जो भारत का बहुत बड़ा दिग्गज है, ब्रोकर है, उसने भी इसका टारगेट 6500, ये मेरा भी टारगेट है, मैं भी अगर बात करूं टारगेट की तो आने वाले 3 महीने के अंदर इसका टारगेट 6500 तक डेफिनेट जा सकता है। यहाँ हम कोविड वैक्सीन की कंपेयर करते हैं। देखिए यहाँ पे Sputnik5 है आपको दिखाई रही है, इसकी एफिकेसी रेट 92% है और इसकी डोजेज हैं दस डॉलर में इसको मिल रही है। और इसको सबसे अच्छी बात क्या है, इसको जो स्टोरेज करना है इसको हम रेगुलर फ्रिज टेम्परेचर पर भी स्टोरेज कर सकते हैं। कोई ऐसा नहीं है कि माइनस बीस डिग्री से टेम्परेचर चाहिए, माइनस सत्तर, जैसे कि फाइजर में माइनस सत्तर डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर की आवश्यकता होगी, माइनस सत्तर बहुत कम टेम्परेचर हो जाता है। यहाँ पर भी मॉडर्ना की में भी प्रॉब्लम है माइनस बीस, लेकिन इसको हम नॉर्मल फ्रिज टेम्परेचर पर भी रख सकते हैं। तो हम भारतीय दृष्टिकोण से काफ़ी अच्छी वैक्सीन है, कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं है। और बात करते हैं जो ऑक्सफोर्ड की एस्ट्राजेनेका, जो कि कोवैक्सीन वगैरह बन रही है ना, उसी का ही एक रूप है, उसकी जो एफिकेसी रेट है वो 62% है, 62 से लेकर 90%। अब भारत के लोग चाहेंगे डोज लगा रहे हैं तो कम से कम चांसेस ज़्यादा हो कि हमें इम्यून हो जाए, सो इसलिए लोग ज़्यादातर मुझे ऐसा लगता है कि Sputnik5 को ज़्यादा प्रेफर करेंगे। ओके, और थोड़ा मैं आपको लेबोरेटरी के बारे में बता दूं, डॉक्टर रेड्डी के बारे में। ये जो कंपनी है इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन लगभग चौहत्तर हज़ार करोड़ है, चौहत्तर हज़ार करोड़ है, छोटी मोटी कंपनी नहीं है, नंबर वन नंबर सेकंड कंपनी है इस फील्ड की। ओके, लार्ज कैप कंपनी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो ये सारी बातें थी जो मुझे आपके साथ डिस्कस करना थी। ये मेरा खुद का ओपिनियन है और अगर आपको इसमें इन्वेस्ट करना अच्छा लग रहा है या आप चाहते हैं इसमें इन्वेस्ट करना तो आप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लार्ज कैप कंपनी है, बस आपका व्यू लॉन्ग टर्म के लिए होना चाहिए, तो आपको कोई परेशानी नहीं होगी। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you very much. Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।